दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में बच्चों को दी जाने वाली एक oral syrup Z N twenty oral solution के बारे में पूरा डिटेल्स जानेंगे। जैसे ये कौन सी कंपनी की दवा है, इसके कॉम्पोजिशन क्या है, इसके फ़ायदे और साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इसके इस्तेमाल करने के तरीके और डोजेज क्या हैं और इसका प्राइस कितना है। तो दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखें ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और अगर आप लोग मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। मैं आप लोग के लिए ऐसे नॉलेजेबल videos हमेशा लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों zn20 syrup को wireless pharmaceuticals private limited company के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसके कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसके प्रत्येक पाँच एम एल कॉन्टेंट्स के साथ जिंक ग्लूकोनेट बीस एम जी होता है। अब हम लोग इसके फायदे और इसके बेनिफिट्स के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों zn20 syrup का उपयोग बच्चों में किया जाता है और इसमें जिंक ग्लूकोनेट होता है। यह बच्चों के शरीर को मजबूत बनाता है, साथ ही शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करता है। इसके अलावा बच्चों को अगर दस्त हुआ है तो दस्त का इलाज करने के लिए भी इस दवा का यूज किया जाता है। इसके अलावा सर्दी जुकाम जैसी सामान्य समस्याओं को ठीक करने के लिए भी इस दवा का यूज किया जा सकता है। साथ ही यह दवा बच्चों में होने वाली कई प्रकार के संक्रमण यानी इन्फेक्शन को फैलने से रोकता है। जैसे दोस्तों, बच्चों के श्वास नली में अगर इन्फेक्शन हुआ है तो उसे भी ठीक करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जा सकता है। मतलब दोस्तों, ये बच्चों के शरीर में होने वाले आवश्यक तत्वों की भरपाई करता है, ऑस्टियोपोरोसिस को रोकने में मदद करने के लिए शरीर में कैल्शियम के लेवल को पूरा करने में मदद करता है और ये दवा विटामिन डी की कमी को भी पूरा करता है। तो दोस्तों, जनरली zn20 syrup के इतने सारे यूजेज हैं, लेकिन डॉक्टर चाहे तो अपने अनुसार किसी दूसरे समस्या को कंट्रोल करने के लिए भी इस सिरप का यूज़ करवा सकते हैं। अब हम लोग इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके अधिकांश साइड इफ़ेक्ट्स मामूली होते हैं और जैसे जैसे बच्चों के शरीर पर दवा का तालमेल बैठता है वैसे वैसे दूर भी हो जाते हैं, लेकिन अगर फिर भी ठीक नहीं होता है तो डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, वो है पेट में गैस होना, अपच होना, जी मचलाना और उल्टी होना। अब हम लोग इसके इस्तेमाल करने के तरीके और इसके डोजेज के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके डोज तो बच्चे के उम्र, वजन और उसकी बीमारी की स्थिति पर डिपेंड करता है, लेकिन अगर हम लोग इसके जनरल डोज की बात करें तो छः महीने से कम उम्र के बच्चों के लिए दिन भर में एक बार कुछ खाने के बाद ढाई एम एल और अगर छः महीने या फिर उससे अधिक उम्र का बच्चा है तो उसे भी दिन भर में एक बार कुछ खाने के बाद पाँच एम एल करके मेजरिंग ढक्कन की सहायता से माप कर पिलाना है। और दोस्तों, ये बच्चों का डोज चौदह दिनों के लिए होता है, उसके बाद भी अगर बच्चा ठीक नहीं होता है तो डॉक्टर से आपको मिलना चाहिए। और अब हम लोग zn20 syrup के प्राइस के बारे में जानते हैं। तो इसका प्राइस एक सौ उनचालीस रुपया पर सौ एम एल है। ये सिरप आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल सकता है, साथ ही इसे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें, हम उसका टाइम टू टाइम जरूर रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।